हेलो एवरीवन, कैसे हम सभी दोस्तों। आज मैं Reactjs में कंप्लीट वर्किंग प्रोजेक्ट बनाएँगे जिसका नाम है लाइव कोड एडिटर। जैसे हमारे पास वीएस कोड है ना, इधर मैं अब कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कोड लिखती हूँ, आउटपुट मुझे वेब ब्राउजर पे मिलती है। लेकिन वीएस कोड तो बहुत ज़्यादा एडवांस है, इसमें आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज टाइप कर सकते हैं। जो हम बनाएँगे इसमें आप H T M L, C S S and JavaScript का कोड लाइव एडिट कर पाएँगे। मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप करूँगी, मान लो मैंने यहाँ पर एच वन में हेलो लिखना है, तो यहाँ पर देखो लाइव मुझे इधर देखो यहाँ लाइव आउटपुट हमें मिल रही है। तो मैं यहाँ पर एच वन को बंद कर देती हूँ। सी एस एस का कोड ऐड करना है, एच वन का मैं चाहती हूँ कलर चेंज हो जाए, तो मैं यहाँ पे कलर रेड करूंगी। चाहती हूँ मैं यहाँ पर इसका फॉन्ट साइज चेंज हो जाए, तो यहाँ पर लगा दो हंड्रेड पिक्सल। लाइव अपडेट हो रहा है तो यहाँ पर पिक्सल लिख दो हंड्रेड पिक्सल। तो यहाँ पर देखो कलर भी चेंज हो गया, फॉन्ट साइज भी। जावास्क्रिप्ट का भी हमने कोड ऐड करना है तो इसकी वर्किंग होनी चाहिए। एक बटन लगा देते हैं, इसके ऊपर क्लिक लिख देते हैं। जब कोई बंदा इस पे क्लिक करेगा तो हम यहाँ पे ऑन क्लिक लगाएंगे फंक्शन। एक फंक्शन बना लेते हैं, इसका नाम हम रख देते हैं ए। तो जहां से आके इसकी वर्किंग लगाओ, जब कोई बंदा ए वाले फंक्शन पे क्लिक करेगा तो क्या होगा, अलर्ट। एक अलर्ट बॉक्स हमें दिखे जिसके बीच लिखा हो हेलो। तो जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूंगी ना, क्लिक करो तो ये देखो हेलो लिखा नजर आ रहा है। तो ये अलर्ट बॉक्स है। अब जावास्क्रिप्ट की भी यहाँ पे वर्किंग है, तो ये लाइव कोड एडिटर है, इसको हम Reactjs में बनाएंगे। तो सारा कोड हटा देते हैं, इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये कोड मैंने लगा दिया है। सबसे पहले बात आती है इसकी वर्किंग, वर्किंग बाद में करेंगे, सबसे पहले डिजाइनिंग करेंगे। तो डिजाइनिंग करने के लिए हम यहाँ पे रिटर्न लगा देते हैं। डिजाइनिंग आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं, मैंने तो बहुत ही बेसिक सी करवानी है। आप इसको और भी अपने अकॉर्डिंग देख लेना कैसे डिजाइन करना है। एक क्लास नाम ऐड कर देते हैं डिव लगा के, नाम इसको रख देते हैं एक लाइव कोड एडिटर। तो ये वाला नाम रहेगा इसका। इसको यूज करके हम सीएसएस की कोडिंग ऐड करेंगे। एक और क्लास नेम ऐड कर दो, एडिटर कंटेनर। एक और डिव लगाओ, क्लास नेम ऐड कर दो एडिटर। तीन एडिटर हमने हमारे बनने हैं। सबसे पहला रहेगा एच टी एम एल में, तो एच थ्री में मैं एच टी एम एल लिख देती हूँ। तो जो हम कोड टाइप करेंगे वो टेक्स्ट एरिया में करेंगे। ये सबसे आसान तरीका है कोई भी लाइव कोड एडिटर बनाने का। एक दूसरा तरीका होता है, उसके लिए हम मिरर यूज करते हैं, वो थोड़ा मुश्किल है, इसलिए मैंने यही यूज किया है कि आपको एज अ बिगिनर थोड़ा आसानी से समझ आ जाए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे टेक्स्ट एरिया के बीच हमें कोड टाइप करना है। फिलहाल इसकी हम डिजाइनिंग करेंगे, तो मैं यहाँ पर कोई भी कोड नहीं ऐड करूंगी। यहाँ पे आ जाओ, एक दूसरा डिव लगाओ, क्लास नेम ऐड करो इसको एडिटर, एच थ्री में लिखो सी एस एस, सेम ऐसे ही कॉपी पेस्ट कर लो। यहाँ पे लिखो जावास्क्रिप्ट।
तीन हमारे पास यहाँ पर लगनी चाहिए। हमने टेक्स्ट एरिया नहीं ऐड किया तो यहाँ पे कॉपी करो, पेस्ट पेस्ट, तीन टेक्स्ट एरिया लग गए। तीनों के पीछे हम लगाएँगे अपनी कोडिंग। एक हमें चाहिए आउटपुट के लिए, तो आउटपुट वाला किधर लगेगा, जे वाला एक डिव यहाँ पे बंद हो जाएगा, एक डिव जे वाला हमारा बंद होना है। इस डिव के बाद आपने एक नया डिव स्टार्ट करना है, इसको एक क्लास नाम ऐड कर दो, परव्यू लिख देते हैं। परव्यू मतलब हमारी जिधर आउटपुट आएगी, तो एच टू में परव्यू लिख देंगी, जहाँ पर मुझे ये लिखा नजर आएगा। तो आई फ्रेम में हम लगाएँगे इसकी आउटपुट। आई फ्रेम एक बना बनाया एक फ्रेम होता है, जस्ट ऐसा लिखेंगे ना तो इधर एक फ्रेम बन जाएगा। ये देखो, ये फ्रेम अपने आप बन गया। तो इसी के बीच आउटपुट शो करानी ज्यादा सही लगती है। आई फ्रेम बन गया, इसको थोड़ी सी हम इसको ना कर देते हैं ऐड, टाइटल ऐड करो। इसका टाइटल मैं परव्यू रखूंगी, परव्यू, और इसमें ऐड करेंगे हाइट विड्थ। इसको आप एंटर कर सकते हैं ऐसे। हाइट लगाओ, इसकी कितनी चाहिए, मैं हंड्रेड परसेंट तीन सौ रख दूंगी, तीन सौ सही है, तीन सौ मतलब तीन सौ पिक्सल। तो आप ऐसे ही लिख सकते हैं। विड्थ रखो, मैं हंड्रेड परसेंट विड्थ रखूंगी। और यहाँ पे इसमें क्या इशू आ गया, विड्थ is equal to आएगा, और यहाँ पे ऐसे एक बार चेक कर लेते हैं, इतनी सही है तो इसके बीच आपकी आउटपुट आ जाएगी, ठीक है। अब चलते हैं सीएसएस की कोडिंग बाद में देखेंगे करनी है कि नहीं, पहले हमारे जो मेन काम है ना वर्किंग करना। यहाँ पे आ जाओ टॉप पे, कॉन्स्ट वेरिएबल्स बनाओ कौन कौन से चाहिए। एक मुझे एचटीएमएल चाहिए तो यहाँ पे लगा देते हैं सेट एचटीएमएल, यूज स्टेट लगा लो इसका। इसके जो बीच वैल्यू आनी है ना वो आपकी मर्जी है, कोई ऐड करनी है तो सही है, नहीं करेंगे तब भी ओके है। ये कोड आपको बाय डिफॉल्ट उसमें लिखा नजर आएगा, तो मैं यहाँ पे लगा देती हूँ, मैं जस्ट हेलो लिखूंगी। तो ये वाली जो चीज है ना, ये हमारा जो ये वाला है एक इसका टेक्स्ट एरिया, इसके बीच बाय डिफॉल्ट वो लिखा नजर आएगा। तो आपने नहीं भी लगाते तब भी इसमें कोई इश्यू नहीं आएगा, लगा सकते हैं। एक सी एस एस, एक JavaScript, J S C S S, J S, same ऐसे ही आप यहाँ पे भी कुछ लिख सकते हैं। इधर मैं लिख देती हूँ कि इसका कलर ब्लू रहे। ये वर्किंग कोड होगा, ऐसे ही नहीं होगा, तो मैं इसको करली ब्रैकेट के बीच लगाऊंगी, इसकी वर्किंग होगी, ठीक है। मतलब उसका कलर ब्लू हो जाएगा, जो भी हमने हेलो लिखा है उसका कलर ब्लू हो जाएगा। सेम ऐसे ही जावास्क्रिप्ट का लगाना है, तो इसको मैं ब्लैंक छोड़ूंगी, इसका कोई कोड नहीं लगाएंगे।
जहाँ पे आ जाओ, कॉन्स्ट हैंडल बनाना है एक एच टी एम एल, तो मैं इसको एच टी एम एल नाम दे रही हूँ। इवेंट एक ऑब्जेक्ट पास कर दो, सेट करो एच टी एम एल वाला जो हमने वेरिएबल बनाया हुआ है, पहले इसकी वैल्यू गेट करेंगे, event dot target dot value. जो भी बंदा इसमें टाइप करेगा ना, पहले उसको गेट करना जरूरी है। तो ये वाला हैंडल इवेंट है, इसको कॉपी कर लो। जैसे हम ऑन बटन पे लगाते हैं ना, सेम ऐसे ही हम इस पे लगाएंगे। एच टी एम एल ये रहा, लगाना किधर है, टेक्स्ट एरिया। पहले इसको एक वैल्यू दो, कोई भी वैल्यू नाम इसको एच टी एम एल दे देंगे। तो ये वाला जो एच टी एम एल है, ये हमारा जो ये वाले इधर दिखा देती हूँ मैं, वेरिएबल हमने क्रिएट किया है ना, ये वाला H T M L, C S S and JavaScript, ये वेरिएबल्स हम यहाँ पे डिफाइन करेंगे। और इधर आपने एक हैंडल बना देना है ऑन चेंज, यही इसकी वैल्यू गेट करेगा कि हम क्या टाइप कर रहे हैं। तो इसको पेस्ट कर दो जो अभी हमने बनाया था हैंडल चेंज वाला। इसकी आप रोज वगैरह भी सेट कर सकते हैं। अगर आप रोज इसकी फाइव रख देंगे ना टेक्स्ट एरिया की, तो इसकी फाइव रो अपने आप सेट हो जानी है। तो ये ऑप्शनल है, ये देखो फाइव रो सेट हो गया आपके लिए। जो ऑप्शनल है लगाना है तो लगा दो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसको कॉपी कर लो, जहां पे पेस्ट करो, जहां पे पेस्ट करो, चेंजेस कहाँ पे करनी है वो देख लो। यहाँ पर वैल्यू एच टी एम एल है, यहाँ पे सी एस एस लिखो, यहाँ पे जी एस लिखो, और ये जो हैंडल बनाए हुए हैं इसके अलग अलग हैंडल बना दो। इसका रहेगा सी एस एस का, इसका रहेगा जी एस का, ये फाइव वगैरह ये सब ऐसे ही रहेगा। बस ये हो गया कोड। अब यहाँ पे आ जाओ ऊपर, तीनों हमारे वेरिएबल्स डिफाइन हो चुके हैं। ये वाले कोड इसकी जो भी हम वैल्यू ऐड करेंगे टेक्स्ट एरिया में, मैं जो भी कोड ऐड करूंगी जिसको गेट कर लेगा। कॉन्स्ट हैंडल सी एस एस का बनाओ, इसी को कॉपी कर लेना था, इवेंट बनाओ इसका, तो मैं यहाँ पे कॉपी कर रही हूँ इसको, कॉपी पेस्ट, यहाँ पे बस लिख दो एस सी एस एस वाला, तो यहाँ पर सेम रहेगा, सेम ऐसे ही जावा स्क्रिप्ट का करेंगे। तीनों की वैल्यू हमने गेट कर लेनी है, तो यहाँ पे लिख लो जे एस सेट जे एस और यहाँ पे लिखो हैंडल जे एस। तीनों हमारे फंक्शन डिफाइन हो चुके हैं। वर्किंग देखो कैसे करेंगे, इनसे बाहर आ जाओ, कॉन्स्ट बनाओ एक, नाम इसका मैं जनरेट रख देती हूँ, बस सारा काम इसी का रहेगा। रिटर्न कर दो, जहां पे एक सिंबल प्रेस करना है, सेम वही एस्केप बटन के नीचे टैब बटन के ऊपर जो सिंबल है इसके पीछे हम जो लिखेंगे बस वही हमें मिलेगा। मैं जहाँ पे लिखूंगी H T M L, H T M L, यहाँ पे लिखो हेड, स्टाइल, स्टाइल में आएगी सीएसएस की कोडिंग। जो लाइव कोड एडिटर इसमें काम करेगा ना, एचटीएमएल के कलर वगैरह चेंज करने वो कैसे करनी है, बस इसी से करनी है। इधर अपना जो वेरिएबल है प्रिंट कर दो, कौन सा, सीएसएस वाला। तो यहाँ पे सीएसएस की कोडिंग वर्किंग में आ जाएगी। सबसे आसान तरीका बता रही हूँ, दूसरा तरीका है वो भी मैं कभी करवाऊंगी, वो थोड़ा मुश्किल होता है। तो यहाँ पर मैं सिर्फ सीएसएस अपना वेरिएबल प्रेस करूंगी, उसको पता चल जाएगा कि यहाँ पर मैंने सीएसएस की प्रॉपर्टी अप्लाई करनी है। सेम ऐसे ही बॉडी टैग में आ जाओ, यहाँ पे लगाओ बॉडी, इसके बीच टाइप करो एचटीएमएल वाला वेरिएबल, तो इसको पता चल जाएगा कि ये हमारा एक एचटीएमएल का कोड है। सेम ऐसे ही बॉडी, यहाँ पर एचटीएमएल के बाद स्क्रिप्ट का टैग लगाओ, स्क्रिप्ट, यहाँ पे अपने वेरिएबल पास कर दो जीएस। इसको पता चल जाना कि अब ये जीएस का कोड हम यहाँ पर कुछ ना कुछ टाइप करेंगे। इसको एक बार रिफ्रेश करके मैं यहाँ पर, मेरे पास अभी देखो आउटपुट नहीं आई, आउटपुट कहाँ से आनी है, हमने आउटपुट शो करानी है आई फ्रेम में। तो आई फ्रेम में चलते हैं, यहाँ पे लिखो, इधर ही लिख देते हैं, टाइटल को एंटर कर देते हैं, इधर ऊपर लिख दो। क्या करना है, S R C D O C source document is equal to जो मैंने जनरेट वाला बनाया हुआ है ना फंक्शन, उसको यहाँ पे कॉल कर दो बस। यहाँ पे मेरे पास हेलो आ चुका है। इधर हमने जो कलर वगैरह लगाया था वो चेंज नहीं हुआ, पहले यहाँ पे चलते हैं। इधर मैंने कलर लिखा हुआ ना, साथ में मैं इसके डिव भी लिख देती हूँ, तो कलर चेंज हो गया। अब मैं चाहती हूँ इसका फॉन्ट साइज चेंज करना है, तो आप यहाँ से एंटर करके अब यहाँ पर फॉन्ट साइज ऐड करो, चेक कर लेते हैं, टेस्ट करना है। तो अभी देखो मेरे पास यहाँ पे टाइप नहीं हो रहा, तो इधर चलते हैं, टेक्स्ट एरिया के बीच कुछ भी टाइप नहीं हो रहा। एक बार फिर से ट्राई करते हैं, ये है ना डिसेबल हो जाते हैं, तो मैं जहाँ पे टाइप करके देती हूँ तो नहीं हो रहा, डिसेबल हो जाते हैं ये हमारे पास कभी कभी जो टेक्स्ट एरिया है, हर एक बार नहीं, मतलब जब हम ये कोड एडिटर बनाते हैं तो इसमें डिसेबल हो चुके हैं टेक्स्ट एरिया। इन सब का एक ही रीजन है, जहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक, बस ऑन चेंज लगाओ। जब इसको कंप्लीट अपनी वैल्यू नहीं मिलती तब हम कुछ भी टाइप नहीं कर पाते, हमें पता ही नहीं चलेगा एरर है कि नहीं। यहाँ पे मैं फॉन्ट साइज ऐड कर देती हूँ, अब देखो टाइप हो रहा है ना। फॉन्ट साइज हमने इसका हंड्रेड पिक्सल करना है, तो यहाँ पे देखो हंड्रेड पिक्सल हो गया। कलर मैं लिखूंगी इसका रेड। जावास्क्रिप्ट का बेसिकली हमें इशू रहता है हमारे पास ज़्यादा, तो मैं यहाँ पे क्लिक लिखूंगी।
ये वर्किंग में आना चाहिए। इधर लिख देते हैं ऑन क्लिक, जब कोई बंदा इस पर क्लिक करेगा तो एक फंक्शन परफॉर्म होगा, ए के नाम का बना देते हैं, जहाँ पे इसकी वर्किंग कर देते हैं। फंक्शन है मेरे पास ए, उस पर क्लिक करेगा, कोई अलर्ट मिल जाए, अलर्ट के बीच हम कुछ प्रिंट कर देते हैं हेलो। यहाँ पे जो बटन है इस पे क्लिक करके देख लेते हैं तो हेलो आ गया। तो ये आपके पास आना चाहिए अलर्ट बॉक्स। मैं यहाँ पर आपको एक चीज दिखा देती हूँ, जहाँ पे मैंने लगाया हुआ है ये वाला, जो अगर आप जहाँ पे ऐड नहीं करते ना सोर्स वाला, तब आपके पास कोई भी आउटपुट नहीं आनी। ये वाला इधर लगाना जरूरी है, बस ये जात से लगा देना, सारा काम इसी ने कर देना है, ठीक है। अब देखो हमने किया कुछ भी नहीं है, हमारा कितना अच्छा एक लाइव कोड एडिटर बन गया है। सिर्फ और सिर्फ मैंने जे वाला कोड ऐड किया है, बस सारा काम इसी का ही है, सब कुछ इसी ने हमें रिटर्न करना है, बाकी कुछ भी इसमें खास नहीं है। तो बहुत ही आसान, जो सबसे आसान मुझे लगा वो जो कोडिंग का जो तरीका है लाइव कोड एडिटर बनाने का यही है। एच टी एम एल का कोड अगर ऐड करना चाहते हैं, इन सबको एक लाइन में लेके आना, चलिए वो भी थोड़ा सा करवाई देती हूँ। मेरे पास यहाँ पर है कोड, मैंने बना रखा है, मैंने अपनी सी एस एस की फाइल ऐड नहीं की, ये सब हटा देते हैं। पहले इधर अपनी C S S file add कर देते हैं, इंपोर्ट, ये सब एक लाइन में रहेगा, ज्यादा सही लगता है। यहाँ पे आ जाओ, सबसे पहले बात आती है जो मैंने लाइव कोड एडिटर वाली क्लास बनाई थी, डिस्प्ले कर दो इसको फ्लेक्स में, फ्लेक्स डायरेक्शन इसकी रख दो। कॉलन में चाहिए हमें, कॉलन में लिखेंगे अलाइन आइटम सारी सेंटर में, हाइट रख दो कितनी चाहिए, तो हंड्रेड वी एच रखेंगे, बी एच वी डब्ल्यू रखेंगे ना, ये एक रिस्पॉन्सिव भी होती है, अपने आप ये अपनी हाइट विड्थ मेंशन कर लेती है according to screen size. Padding रख दो थोड़ी सी, ऐप पे स्पेलिंग मिस्टेक है तो यहाँ पर ए कैपिटल आएगी, यहाँ पे सेंटर में आ गया। अब बारी आती है एडिटर जो भी है मेरे पास, कंटेनर डिस्प्ले कर दो फ्लेक्स में, इनके फ्लेक्स डायरेक्शन रहेगी रो में, एक कॉलन में आनी है एक रो में, तो साथ में थोड़ा सा गैप रखेंगे, ट्वेंटी पिक्सल का गैप इनके बीच रहना चाहिए। तो वो देखो गैप आ गया, तीनों एक लाइन में आ गए। जो एडिटर है अकेला एडिटर फ्लेक्स वन, और इसमें ऐड कर देंगे टेक्स्ट एरिया। जो टेक्स्ट एरिया है मेरे पास, विड्थ इसकी रखो हंड्रेड परसेंट रहेगी। फ्लेक्स वन का मतलब है रीसाइज, रीसाइज नहीं रखेंगे इसका। रीसाइज मतलब जहाँ पर है ना, इसको हम ऐसे, इसको हटा के दिखाती हूँ, इसको हम खींच के ना जितना मर्जी बड़ा कर सकते हैं, जी देखो ऐसे कर सकते हैं। तो मैं जहाँ पर अगर रीसाइज इसका हटा दूँ ना, इसको रीसाइज नन कर दूं, तो हम इसको कहीं से भी ऐसे आ, इसको हो जाए रिफ्रेश, तो ये देखो ऑप्शन ही चला गया। तो अब हम इसका हाइट विड्थ चेंज नहीं कर सकते, फिक्स हो गया। पैडिंग, पैडिंग थोड़ी सी ऐड कर दो, इसका फॉन्ट साइज भी ऐड करो फोर्टीन पिक्सल। और इसमें क्या ऐड करें, जो प्रीव्यू वाला है ये ऑप्शनल है, प्रीव्यू कंटेनर है, प्रीव्यू था शायद class, flex one, margin top से बस ऐड कर दो। ये वाला प्रीव्यू एक बार चेक कर लेते हैं, प्रीव्यू है सही है। टॉप से मार्जिन थोड़ा सा मैंने ऐड किया है और थोड़ा सा कर देते हैं, फिफ्टी कर देते हैं, तो सही है, इतना ही सही है। तो यहाँ पर मेरे पास आउटपुट आ जाएगी। अब आपकी मर्जी है कितना इसको आप ऐड करना चाहते हैं, और थोड़ा सा इसको कर देते हैं जो मेरे पास प्रीव्यू है, और इसमें आई फ्रेम लगा देते हैं, आई फ्रेम वाला जो आई फ्रेम है बस उसको एक बॉर्डर लगा दो, वन पिक्सल सॉलिड चाहिए ये वाला कलर, तो ऐसा दिखेगा। लगाना है बॉर्डर लगा दो, नहीं तो ऐसे भी सही है। तो ये हो गया हमारा आज का टॉपिक कंप्लीट। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।